पिछले कोई दिनों से दोनों की शादी की खबरे भी खुबारी है लेकिन अब दोनों को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है आपको बता दे कि मुंबई से मिल रही खबरों के मताबिक रनवीर ने आलिया के साथ अपने रिलेशनशिप को आगे बढ़ाने के बारे में सोचा है जुसको लेकर अब आलिया और रनवीर की शादी की खबरे भी खुबारी है कि हो सकता है कि अगले साल ये दोनों शादी करेंगे हाला कि इन दोनों के फैमिली के साइट से भी कुछ भी ऐसी स्टेट्मेंट नहीं आई है दोनों के फैमिली वालों ने इस मैटर पे चुप्पी बान रखी है तो आब आपको बताते हैं कि रालिया की आउट ही वेडिंग्स प्लान के बारे में तो आईए जानते हैं 2020 में गली गल यानि आलिया भर्ट रियल लाइफ वाली दुलनिया वाली फिलिंग लेने वाली है आज आपको बताएंगे कि आलिया ने अपनी वेडिंग डेस्टिनेशन कर ली है चूज जी हाँ आपको बतादे कि मिल रही खबरों के अनुसार आलिया कश्मीर के वादियों में करना चाहती है शादी जी हाँ आपको बतादे कि कश्मीर की वही खुबसरत वादिया जहां फिल्म राजी की शूटिंग की थी उन्हीं वादियों में आलिया का दिल जीत लिया है और अब आलिया ने कश्मीर में अपनी वेडिंग का मन बना लिया है लेकें क्या रनवीर पूरी कर पाएंगे आलिया की एक खोईश? साथ ही आपको बता दे कि रिशी कपूर अपने लाडले की शादी टेपिकल पंजाबी स्टाइल में करना चाते है और रालिया की शादी मुंबई ही करवाने के फेवर में भी है खबरी यह भी थी कि रालिया विराट और अनुष्का की तरह अपने शादी फॉरें लोकेशन में भी कर सकते है रालिया किसी फ्रैं спрос के किसी खुबसर सेहर में एक दूसरे के हो सकते है हाला कि रनवी के मॉम और डाड वो देशी लोकेशन के फेवर में नहीं थे उसके बाद गोवा के बीच और जोदपूर के आलिशान बंगले पे भी किया गया था सोच विचार लेकिन आपको बता दे कि आलिया को तो भागया था दा लेक, बर, भड़े-भड़े पेर और चनाप अब देखना ये होगा कि आलिया की वादियों में शादी के सपने को क्या पूड़ा कर पाएंगे सावर्या ऐसी दिलचस्प सब्सक्राइब के लिए बने रहे हैं हमारे चैनल के साथ हमारे चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करने तो बिलकुल ना मुले नमस्कार